अपने देश को समिधान को जनतंत्र को बचाना और इसके लिए बीजेपी और इस सरकार को हराने की जरूरत है दोजार चौबीस के चुनाओं में यह हमारी रूजान हर समय रही थी बाकी पार्टियों से बाचित भी हो रही है और यह प्रोसेस अब जो है एक मुमेंटम पकड रहा है पकड़ चुका है और और वह आगे बढ़ेगा तीट की एजस्मेंट होगी स्टेट लेवल पर हर स्टेट में अपने अपने अलग परिस्तिया है केरल में कॉंग्रेस और हमारे बीच में टक्राव है सीधा-सीधा वहां पर बीजेपी का एक भी एमेले नहीं जीत सक है कि हम लोग maximize करे cooling of anti-BJP vote ये नहीं कि 37% vote लेकर वो सरकार बनाते जाए I'm not rooting about any front that is going to be formed if at all, it will always be after the election